हेलो एवरीबन स्वागत है आप सभी का एक बार फिल से हमारे चैनल GDC मेडिसिन में आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज्यादा प्रचलित मेडिसिन सुमो कोल टैबलेट के बारे में सुमो कोल टैबलेट ही बहुत ही ज्यादा उपअशक होती हुए अज करेंगे में कंटेंट में कंपोजिशन क्या-क्या अब करने का तरीका यानि की mechanism affection क्या है इसके इस्तमाल करने का सही तरीका इसका dose इसका precaution इसका side effect मतलब इस tablet की हम आपको संपोड़ जानकारी देने वाले हैं पूरे वीडियो मदे रहिएगा ताकि कोई भी information में स्नौने पाए जी हां सुमो कोल इस tablet सरदी जुखाम सरदर्थ बनना के लर्जी एवन बुखार में उपयोगी होता है जिसके अंदर main salt क्या है चार चीजे मिले होंगी देख लीजे ध्यान से पैरा सीटमॉल इस टैबलेट में 500 mg मिला होगा caffeine 30 mg मिला होगा diphenhydramine hydrochloric acid जो की 25 mg मिला होगा phenylphrin hydroclide जो की 5 mg मिला होगा इन चारो content के मिलकर ये सुमो कोल बनाई जाती है प्राइस की बात कर लें तो एक strip में लगबग 10 टैबलेट आती है जिसकी कीमत 30-40 के आसफ़ास आ जाती है जो company से बनाती है वो है Alchem Laboratories Limited room temperature पे इसे store किया जा सकता है बात करेंगे उपयोग की देखिए ये मेली common cold का symptom जब आपको cold होता है जुकाम होता है तो बंद नाक नाक बंद हो जाती है उसको ठीक करेगा रनी नोज allergy के symptom नाक बहना छीक आना आक से पानी आना इन सारी समस्याओं को भी ठीक कर देगी साथी साथ हेडक साइनस में पेन है सरदर्द है उसको ठीक करेगी साइनस के पेन को और अपर respirator track में जो भी allergy होगी मतलब इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए मात्र एक tablet sumo cold की बहुत ही beneficial मानी जाएगी बात करेंगे mecanium affection कैसे काम करता है काम करने का तरीका क्या है देखिए जो चारो content है चारो content का अलग अलग रोल होता है सबसे पहले बात करेंगी जो डाइफेन हाइड्रामीन है डाइफेन हाइड्रामीन एंटी हिस्टामीनिक ड्रग है जी हाँ एंटी हिस्टामीनिक मतलब हिस्टामीन के अगेंस्ट वर करेगी हिस्टामीन क्या होता है chemical messenger होता है जो की body में allergic symptom के लिए responsible होता है जो आपको चीक आता है आख से पान याना, नाख से पान याना, skin allergy तो इन सारी चीजे के लिए histamine responsible है उसे histamine को inhibit कर देगा ब्लॉक कर देगा उसके reduce कर देगा जिससे आपका क्या हो जाएगा allergic symptom धूर हो जाएगा डाइफेन हाइड्रामीन के द्वारा पेरासीटामाल जो मिलाया गया है तो सभी लोग जानते हो बुखार को पेन को ठीक करता है प्रोष्टागलेंडिन को inhibit करता है कॉक्स पेक्ट करेगा तो इस तरीके से पेरासीटामाल अट करेगा caffeine का क्या कारण होता है क्या काम होता है यहाँ पर caffeine effectiveness परासीटामाल के effectiveness को बढ़ाता है और जो sleepiness cause होती है न डाइफेन हैड्रमीन के दरा उस sleepiness को दूर करता है alertness नीद नहीं लगने दिता है caffeine के कारण फिर phenylferin की बात कर लें तो यह तरह से decongestant नाजल डी-congestant यानि की जो हमारे nostril की जो blood vessel है जो dilate होके नाक को बंद कर रही थी उन्ही को क्या करता है सिकोर देता है कॉंस्टिट कर देता है जिससे जो विसल होती है खुल जाती है और जो बंद नाक की समस्या है वो भी दूर हो जाती है तो इस प्रकार से ये सारे content अपना अपना role play करते हैं और आपका सारा symptom को दूर करने का काम करते हैं बात करेंगे doses की तो dose के लिए आप अपने doctor से अगर consult करके लेंगे तो ज़्यादा बेतर होगा वैसे common dose की बात कर लें तो एक से दो tablet आप एक दिन में ले सकते हो और इस tablet को holy swallow करना होता है चीव crush या break करके खाना नहीं होता और खाना खाने के बाद लेने पे इसका बहुत अच्छा असर देखने को मिलता है बात करेंगे precaution क्या सावधानिया बरतनी है देखे सुमो कोल टेबलेट को alcohol के सौथ लेना अवाइड करें अगर आप pregnant women है तो आप अपने दॉक्टर के कंसल्ट के बाद इसे लें best feeding mother के लिए जो बच्चे को दूद बगरा पिलाती है उनके लिए safe माना जाता है और अगर आप kidney disease के patient है liver disease के patient है तो आप अपने एक doctor के कंसल्ट के बाद इसे use करें बात करेंगे side effect वैसे तो common side effect सभी जो tablet का होता है उसी का हुआ कि nausea हो सकता है vomiting की feeling आ सकती है डारिया देखने को मिल सकता है ठकावट लग सकती है थोड़ा सा sleepiness feel हो सकता है और थोड़ा सा चक्कर वगरा आ सकता है सोडिया सुडेन ये था आपका sumo cold tablet जी हाँ एक ऐसी tablet जो कि धेर सारे फाइदे दिखाता है single tablet सर्दी हुआ उसे related जो सर्द हुआ सरदर्द हुआ बंद नाक हुआ छीक आना आक से पानी आना नाक से पानी आना allergic symptom है बुखार है sinus में pain है headache है इन सारी समस्याओं को दूर करती है ये tablet इस टैबलेट की जानकारी आपको कैसे लगी अगली medicine अगली दवाई अगला tablet किसके बारे मताए उसे भी comment box में जरू लिख दीजेगा इससे related जो भी आपको medicine की जानकारी चाहिए अच्छे ची medicine की जानकारी चाहिए तो आप हमारे इस channel पर visit कर लिजे चैनल को subscribe कर लिजे धेर सारी medicine की information मिल जाएगी वीडियो अच्छा लगा हो तो और और तक जरू सेर करें चली मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले topic के साथ तब तक के लिए thank you so much dear all the very best